ओम शांति। आज 17 दिसंबर 2022। आज की साकार मुरली से हमें जो गुण सीखने मिलता है वो है अंतर्मुखता का। हमें अंतर्मुखता का अभ्यास करना है। सोल कॉन्शियस का अभ्यास करना, सोल कॉन्शियस होकर रहना ही सच्चा सच्चा अंतर्मुखी बनना है। हमारी अंतर्मुखता की जो अभ्यास है वो निराला अभ्यास है। जितना हम अंतर्मुखी बनते हैं उतना शक्तिशाली बनते हैं। आत्मा को बाहर की किसी भी चीज़ों का प्रभाव से अगर मुक्त रहना है तो अंतर्मुखता का अभ्यास बहुत ज़रूरी है। जितना हम सोल कॉन्शियस होकर रहते हैं उतना शक्तिशाली बनते जाते हैं। जो बॉडी कॉन्शियस होकर रहते हैं उनको बाहर की बातों का प्रभाव पड़ता है, बाह्य मुखता में आते हैं तो अवस्था जो है वो ऊपर नीचे होती रहती है और गिरते रहते हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं कि अंतर्मुखी बनने का अभ्यास करो, अर्थात सच्ची सच्ची सोल कॉन्शियस अवस्था का अभ्यास करो। जितना आत्मिक स्थिति में हम रहते हैं उतना हम इस अभ्यास को बढ़ाते हैं और सोल कॉन्शियस होने के लिए या अंतर्मुखी होने के लिए हमें अभ्यास करना है विशेष रूप से मौन का। जितना हम मौन में रहते हैं, अर्थात अपनी वाणी को विराम देते हैं, हमारे विचारों की गति भी उतनी धीमी होती जाती है। हम अपने हर विचार को अच्छी तरह से परख पाते हैं, देख पाते हैं, समझ पाते हैं और जितनी विचारों में क्लैरिटी होती है उतना उसको प्रैक्टिस में लाना सहज हो जाता है। तो जो अंतर्मुखी रहता है यानी कि मौन का अभ्यास करता है, उसका अपने विचारों पर नियंत्रण रहता है, उसकी अंदर की अवस्था मजबूत होती है, निर्णय शक्ति, परख शक्ति उसकी बढ़ जाती है, एक रस अवस्था रहती है और अंदर में कोई हलचल नहीं है, स्थिरता है। इसीलिए योग भी उसका सहज रूप से लगता है। जैसे हम बाहर जाते हैं कहीं पर तो बाहर की धूल मिट्टी का प्रभाव पड़ता है और हमारे कपड़े मैले हो जाते हैं। इसी तरह से मन से बाह्य मुखता में जाते हैं जब हम, तो हमारे मन में भी ना व्यर्थ का कचरा अंदर में आने लगता है और वो व्यर्थ का कचरा मन को भारी कर देता है। इसीलिए अंतर्मुखता हमारे मन का जो मैल है उसको साफ करने में, अंदर का कचरा ख़त्म करने में मदद करती है। जितना अंतर्मुखी रहेंगे उतना सदा सुखी रहेंगे। तो इस अभ्यास को बढ़ाएं और अपने जीवन के अंदर सुख का, खुशी का अनुभव करें और सबको खुशियां बांटें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।